नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है। इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीजन के कार्यक्रम का ऐलान हो गया है। क्रिकेट फैंस को लंबे समय से आईपीएल दो हज़ार बीस के शेड्यूल का इंतजार था। आईपीएल दो हज़ार बीस के क्वालिफायर्स, एलिमिनेटर और फाइनल मैच को लेकर BCCI ने अभी कोई जानकारी नहीं दी है। फाइनल मुकाबला वैसे तो दस नवंबर को खेला जाएगा, लेकिन BCCI ने बाकी क्वालिफायर्स मुकाबलों की तारीख, समय और जगह के बारे में जानकारी नहीं दी है। टूर्नामेंट का आगाज डिफेंडिंग चैंपियन Mumbai Indians और पिछले साल की उपविजेता टीम Chennai Super Kings के बीच खेला जाएगा। आखिरी लीग मैच तीन नवंबर को खेला जाएगा। आखिरी लीग मैच Mumbai Indians और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच होगा। सभी टीमें लीग राउंड के दौरान एक दूसरे से दो दो बार भिड़ेंगी। इस तरीके से हर टीम चौदह मैच खेलेगी। इस वीडियो में हम Mumbai Indians के पूरे कार्यक्रम पर नजर डालेंगे। Mumbai Indians अपना पहला मुकाबला उन्नीस सितंबर को Chennai Super Kings के खिलाफ खेलेगी। इसके बाद Mumbai Indians का मुकाबला तेईस सितंबर को कोलकाता नाइट राइडर्स के साथ होगा और उसके बाद रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के साथ मुंबई की टीम अट्ठाईस सितंबर को भिड़ेगी। Mumbai Indians एक अक्टूबर को किंग्स इलेवन पंजाब के साथ, वहीं चार अक्टूबर को सनराइजर्स हैदराबाद के साथ भिड़ेगी। छह अक्टूबर को राजस्थान रॉयल्स के साथ मुकाबला होगा, वहीं ग्यारह अक्टूबर को दिल्ली कैपिटल्स के साथ जोरदार भिड़ंत Abu Dhabi में देखने को मिल सकती है। इसके बाद मुंबई का अगला मुकाबला सोलह अक्टूबर को कोलकाता नाइट राइडर्स के साथ है, अट्ठारह अक्टूबर को किंग्स इलेवन पंजाब के साथ और फिर तेईस अक्टूबर को Chennai Super Kings के साथ, पच्चीस अक्टूबर को राजस्थान रॉयल्स और अट्ठाईस अक्टूबर को रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के साथ। इकतीस अक्टूबर को टीम दिल्ली कैपिटल्स के साथ भिड़ेगी, वहीं तीन नवंबर को टीम अपना आखिरी लीग मैच सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ शारजाह में खेलेगी। तो ये था Mumbai Indians का आईपीएल शेड्यूल का पूरा कार्यक्रम। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।